दोस्तों, यदि आप फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं और आप लोगों के मन में ये चल रहा है कि आप लोगों का एग्जाम होगा कि नहीं होगा, तो राजभवन के ओर से जो नया निर्देश जारी किए गए हैं उसके हिसाब से मैं आप लोगों को बता दूंगा कि बिहार के राज्यपाल फागू चौहान ने क्या निर्देश दिए हैं, आप लोगों का एग्जाम्स होगा कि नहीं होगा, तो होगा तो किस पैटर्न पे लिए जाने की जो बात कही है मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। तो नमस्कार, मैं श्रवण कुमार स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस प्यारे YouTube channel पे। दोस्तों, इस चीज़ को दिखाने के लिए मैं आज के विज्ञप्ति पे ले जाऊंगा, उसमें क्या जो निर्देश दिया गया है उसे मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं, ठीक है। तो आप लोग बने रहिएगा इस वीडियो में।
दोस्तों, इस विज्ञप्ति को आप लोग देख सकते हैं, ये मुजफ्फरपुर प्रभात खबर की है। इसका जो हेडिंग है, पूरे बिहार में होगा परीक्षा का एक सिस्टम, अर्थात बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटी हैं उनके परीक्षा का एक ही सिस्टम होंगे। यहाँ पे जो स्पष्ट निर्देश दिए गए हैं उसे मैं पढ़ करके आप लोगों को सुना देता हूँ। राजभवन कुलपतियों की एक कमेटी बनाएगा। यह कमेटी पूरे बिहार में एक परीक्षा सिस्टम पर रिपोर्ट देगी। विश्वविद्यालय अपने तरीके से परीक्षा नहीं ले सकेंगे। कुलपति ने 30 जून तक परीक्षा का पूरा खाका तैयार कर राजभवन भेजने का निर्देश दिया। तो ये निर्देश बिहार के जितने भी यूनिवर्सिटी हैं उन सभी यूनिवर्सिटी को दिया है और स्पष्ट कर दिया गया है कि यदि पूरे बिहार में एग्जाम्स होंगे तो उनका जो सिस्टम होगा वो एक ही होंगे और इसके लिए 30 जून तक का समय दिया गया है यूनिवर्सिटीज़ को राजभवन में अपना खाका जो है वो तैयार करके भेजने का। इसके बाद मैं आप लोगों को जिस मकसद से लाया हूँ उसे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग जो मोस्ट लाइन है उसे आप लोगों को पढ़ना है। बिना परीक्षा नहीं मिलेगा किसी को प्रमोशन। यहाँ तक कि पहले चर्चा चल रही थी कि जिस स्टूडेंट जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है, जो एक या दो साल यूनिवर्सिटीज़ में रहने वाले हैं, उनको बिना परीक्षा लिए ही प्रमोट कर दिया जाएगा। लेकिन अब ये निर्देश स्पष्ट कर दिया गया है कि बिना परीक्षा के किसी को प्रमोट नहीं किया जाएगा, चाहे वो परीक्षा में पैटर्न में बदलाव करे या परीक्षा में टाइमिंग में बदलाव करे, कुछ भी करके आप लोगों को कुछ ना कुछ तो परीक्षा लेना ही है उसको। तो चलिए स्पष्ट कर देते हैं उनको भी। यहाँ पे देखिए जो स्पष्ट निर्देश है, राजभवन ने निर्देश दिया कि बिना परीक्षा किसी भी छात्र का प्रमोशन नहीं दिया जाए। अब तक चर्चा थी कि पहले और दूसरे वर्ष के छात्रों को अगली कक्षा में बिना फाइनल परीक्षा से के प्रमोशन दिया जाए, लेकिन कुलपति ने इस पर रोक लगा दी है। आप लोग यहाँ पे देख सकेंगे कि पहले यह चर्चा था कि बिना परीक्षा लिए फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के छात्रों को प्रमोट कर दिया जाए, लेकिन इस पर कुलपति ने रोक लगा दी है। इस निर्देश को जानने वाले बिहार के राज्यपाल फागू चौहान भी थे। राजभवन ने हर हाल में सत्र नियमित करने का निर्देश दिया है। देख सकते हैं कि हर हाल में सत्र नियमित रखने, करने का निर्देश दिया है। कहा, जल्दी परीक्षा और रिजल्ट के लिए ओएमआर सीट पर परीक्षा ले सकते हैं। तो ये स्पष्ट नहीं हुआ है कि अभी ओएमआर सीट होगा या आपके जो थ्योरी पेपर जिस तरह से हो रहे थे उस प्रकार से होगा। लेकिन अगर स्थिति गड़बड़ रहता है तो आपका ओएमआर सीट भी लिया जा सकता है, लेकिन अभी तक ये इन्फॉर्मेशन जो है अधूरा है। मैं आपको केवल इतना बताने के लिए इस वीडियो को बनाया हूँ कि आप लोगों का परीक्षा जो है वो किसी भी हाल में लेंगे ही लेंगे। चाहे हो सकता है कि तीन घंटे का जो एग्ज़ाम्स होंगे वो दो घंटे में ले ले लेंगे, या आपका जो थ्योरी पेपर का एग्ज़ाम है वो ऑब्जेक्टिव भी कर सकते हैं, लेकिन आपका एग्ज़ाम होगा ही होगा, बिना परीक्षा दिए आपको प्रमोशन नहीं मिलेगा। तो आप लोग ये जान लीजिए। तो आगे की रिपोर्ट जो है वो 30 जून तक जो है आपको मिल जाएगा, जब राजभवन सभी यूनिवर्सिटीज अपना खाका तैयार करके भेजेंगे। तो 30 जून तक मैं आप लोगों को सभी जानकारी दे दूंगा कि आपका जो पैटर्न है वो किस हिसाब से अब एग्ज़ाम होंगे। वैसे आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन आएगा उससे दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए।